मद्धिप्रदेश में सारुक खान और दीपिका पादुकोन स्टार फिल्म पाथन का विरोध तेज हो गया है। में 400 से जादा कॉल आये। कई लोग घर पर आये और पठान फिल्म को मुसलिम के खिलाब बताया। उन्होंने कहा कि फिल्म में मुसलिमों की भावनाओं को भड़काया गया है। नरोता मिश्रा भी कह चुके हैं कि पठान फिल्म के गाने में अभिनेतरी की वेज भुसा और द्रशो को ठीक करें। नहीं तो फिल्म को प्रदेस में रिलीज होने की अनुमती दी जाए अत्वा नहीं। इस पर फैसला किया जाएगा इस मामले में नेता प्रतिपच ने भी फिल्म के सीन्स को लेकर आपत्ती जताई है। खुर्रम ने कहा कमेटी के पास देश भर से फोन आ रहे हैं। फिल्म को असलीलिता दिखाने और धर्म को बदनाम करने वाला बताया गया है। सबसे जादा फोन यूपी बिहार करनाटक और तेल गाना से आए हैं। फिल्मे में कानूर और नियमों का मजाग उड़ाया गया है। इसके बाद भी फिल्म में रिलीज होती है तो हम इसके खिलाब मुख मंतरे सिवरास सिंग्चोहान और राजपाल को ग्यापन देंगे। केंद्री सेंसर बोट को भी पत्र रिलिक कर फिल्म में मुस्लिम की भावनाओं को भड़काने वाले सीन हटाने की मांग करेंगे कोई भी हो हम उसका पुर्पोस विरोध करेंगे। फिल्म में इसलाम की नियमों और कानून का मजग बनाया गया है ये सहनिये नहीं है। 막 की उसलाम क कृड़य लगणिया नहीं हुझे अ outta दो évidemment की षी कृड़याウ बनाया हुझे इसलाम क इसलाम की फिल्म में मुस्लिमों क की थे कैनून केंगेkówा इसलाम। एन्यावण आतला गाम को लोगों ने हमको सब ने ये बताया कि पठान नाम की कोई मूवी बनाई ये फिल्म बनाई ये शारुक खान ने और उसमें हमारे इसलाम धर्म का बहुत मज़ाक उड़ाया है तोहीन की गई है मुसल्मानों की तोहीन की गई है और पठान नाम रखकर मुसल्मानों की के समान मान मर्यादा से खिलवाड किया गया है